Hello everyone, welcome to Do4Exam. So आज मैं फिर से प्रेजेंट हूँ अपने पॉलिटी की ही अगली क्लास के साथ। तो जैसा कि आपने मेरे चैनल पे देखा होगा कि मैंने पिछली वीडियो जो है वो Fundamental Rights पे आपको पढ़ाई थी। Fundamental Rights आप आधे पढ़ चुके हैं, मैंने जो है Article 19 तक आपको पढ़ा दिया है। उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसे क्या है, Fundamental Rights कितने होते हैं, ये सारी बातें मैंने आपको वहाँ बता दी हैं। तो उसका ही अगला पार्ट आज स्टार्ट करेंगे, उसके बारे में पढ़ेंगे, आगे आगे के बारे में पढ़ेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ कि Fundamental Rights हमारे 6 हैं, 6 हैं, और हमने सारे Fundamental Rights को हमने बताया था कि कौन-कौन से आर्टिकल्स उनके अंडर आते हैं। तो मैंने आपको बताया होगा कि जो है जो दूसरे नंबर का फंडामेंटल राइट है, यानी कि स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार, फ्रीडम, ओके, तो उसके अंदर कौन से Article आते हैं? Article 19 टू Article 22, Article 19 से लेकर Article जो है 22 तक के जो जितने भी Article हैं उनमें क्या बात की गई है, स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार, ठीक है। तो Article 19 तक हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आज बात करेंगे आगे Article 20 से। तो दिमाग में रखेंगे ये चीज़ कि Article 20, 21, 22 ये तीनों किस में आएंगे, स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार, ओके। तो Article 20 में क्या दिया हुआ है? Article 20 कहता है कि दोष सिद्ध के विरुद्ध संरक्षण। थोड़ा सा हिंदी टफ हो जाती है, इंग्लिश में जानेंगे। Protection in respect of conviction, ठीक है। तो जानेंगे कि ये क्या है, दोष सिद्ध के विरुद्ध संरक्षण, यानी कि जो है कानून आपको संरक्षण प्रदान करता है कि किस तरीके से आपके ऊपर दोष जो है सिद्ध किया जाएगा, आप अपराधी हैं, ये किस तरीके से सिद्ध होगा कि आप अपराधी हैं। इसके अंदर तीन और बातें बताई गई हैं जिनको बांटा गया है Article 21, 21 की बात नहीं कर रही हूँ मैं, 20 का इसको कह सकते हैं, 20 का या, या 20 एक कह सकते हैं उसको। तो 20 एक हो गया, 20 दो और 20 तीन, ठीक है। तो जो 20 एक है उसमें क्या बोला गया है कि जो है protection from ex post facto law. इसका क्या मतलब है यहाँ पे कि कानून कहता है कि जो पहले कोई ऐसा कानून बना हो जिसके तहत आपको गिरफ्तारी जो है आपकी की गई है, और अगर वो कानून ख़त्म हो चुका है या उसको ख़त्म कर दिया गया है, उसको बंद कर दिया गया है, उसके बाद अगर वैसा ही कोई अपराध आप करते हैं तो उस कानून के तहत दोबारा आपको सज़ा नहीं हो सकती। इसका कहने का मतलब है कि पूर्व में प्रचलित, यानी जो पहले बनाया गया, ठीक है, लेकिन वर्तमान में, प्रेजेंट में उसको ख़त्म कर दिया गया हो, उस कानून को वर्तमान में किए गए अपराध पर जो है लागू नहीं किया जा सकता। बात समझ में आ रही है? I hope थोड़ा कंफ्यूजिंग है पर आ, समझ में आई होगी। अब आते हैं 22 यानी कि 20 दो, उसमें क्या क्या आ गया है?
तो उसमें बताया गया है कि दोहरे दंड से बचाओ, यानी कि protection from double jeopardy, okay, कि एक अपराध के लिए आपको दो दंड नहीं दिए जा सकते, कहने का ये मतलब है। आगे आते हैं ट्वेंटी थ्री या बीस तीन या बीस गा, ठीक है। तो उसमें दिया गया है कि प्रोटेक्शन फ्रॉम सेल्फ इनक्रिमिनेशन। इसमें कहने का क्या मतलब है, इसमें क्या कहना चाह रहे हैं, हिंदी में इसको बोलेंगे कि स्वयं के विरुद्ध साक्ष्य प्रस्तुतिकरण से संरक्षण, ठीक है। इसका कहने का क्या मतलब है कि किसी भी अपराधी को स्वयं के विरुद्ध यानी कि खुद के ही खिलाफ आ, कोई प्रूफ प्रस्तुत करने के लिए उसके मजबूर नहीं किया जा सकता उसको, ठीक है। तो ये हो गया Article ट्वेंटी। अब आगे आते हैं Article twenty one. Article twenty one क्या कहता है? Article ट्वेंटी वन कहता है कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, अगर आप हिंदी में पढ़ेंगे इसको तो इंग्लिश में क्या बोलेंगे, protection of life and personal liberty. इसमें कुछ पॉइंट्स बताए गए हैं कि आपको जो है कौन-कौन सी फ्रीडम्स मिलती हैं, क्या-क्या दी जाती हैं। तो टोटल लगभग ग्यारह या बारह जो है फ्रीडम्स हैं, जैसे कि ये शिक्षा का अधिकार हो गया जिसको ट्वेंटी वन का में बताया गया है। उसके बाद हो गया चिकित्सा का अधिकार, आपको कानूनी सहायता दी जाएगी, रोज़गार प्राप्ति का के लिए आप स्वतंत्र हैं, पर्यटन के लिए आप स्वतंत्र हैं, सड़क के किनारे व्यापार करने के लिए आप स्वतंत्र हैं। उसके बाद आधार कार्ड की जो सूचना का अधिकार है वो आप उसके लिए आप स्वतंत्र हैं, आप इच्छा मृत्यु के लिए स्वतंत्र हैं, ठीक है। और आपके पास प्राइवेसी का अधिकार है, यानी कि आप एकांतता आपको मिल सकती है, और संन्यास करने की स्वतंत्रता है आपको, आप संन्यास ले सकते हैं। उसके बाद आप जीवन साथी चयन करने का भी आपको अधिकार है। तो इस तरह के अधिकार जो है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन Article में बताए गए हैं। उसके बाद आते हैं Article ट्वेंटी टू। इसको मैंने वैसे पढ़ाया हुआ है, मैंने आप मेरे चैनल पे जाके देखेंगे तो मैंने NSA के बारे में पढ़ाया था जब, तो मैंने Article ट्वेंटी टू के बारे में पढ़ाया हुआ है, बताया है वहाँ पे मैंने। तो यहाँ पे भी जान लेंगे कि ट्वेंटी टू में क्या दिया हुआ है। ट्वेंटी टू में दिया हुआ है कि गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण या निवारक निरुद्धि या प्रतिबंधित, ठीक है। इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसको, protection against arrest and detention. तो इसका क्या मतलब है, क्या कहना चाहता है कि गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण, यानी कि आपको आपकी अगर गिरफ्तारी कर ली गई, ठीक है, तो आपको अधिकार होगा कि उसका कारण जानने का, कि आप जान सकते हैं कि किस वजह से आपको गिरफ्तार किया गया है। उसके बाद आप अपने जो रिलेटिव्स हैं उनको सूचना भिजवा सकते हैं, उसका अधिकार है आपके पास। और दूसरा आपको जो है वकील करने का भी अधिकार है, यानी कि आप कानूनी सहायता ले सकते हैं, इसका भी आपको अधिकार है। सो Article ट्वेंटी टू के तहत ही कुछ कानून बनाए गए हैं, उसी में से NSA भी एक कानून है, मैंने आपको पिछले भी बताया था, पहले भी बताया था मैंने आपको। तो एक एक करके यहाँ पे जानेंगे। पहला है कि राष्ट्रीय निवारक निरुद्धि कानून, ठीक है। अब इसको शुरू किया गया था नाइनटीन फिफ्टी को और इसको समाप्त कर दिया गया नाइनटीन सिक्सटी नाइन। क्या होता है कि जितने भी ये कानून बनाए गए हैं, सबसे पहले जान लीजिए, जितने भी ये कानून बनाए गए हैं, चार या पाँच जो भी हैं, पाँच मैं आपको बताऊंगी।
तो इसमें क्या होता है, आपकी नज़रबंदी की जाएगी। नज़रबंदी यानी कि डिटेंशन जिसको कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो इसमें नज़रबंदी का टाइम पीरियड है कि आपको कितने महीनों तक जो है डिटेंशन में रखा जाएगा अगर आपके ऊपर ये कानून लग जाता है तो। ओके, तो उसी तरह से जो राष्ट्रीय निवारक निरोधी कानून है इसको 1950 में बनाया गया और उन्नीस सौ उनहत्तर में इसको ख़त्म कर दिया गया 1969 में। और इसमें पूरे 12 महीनों की, 12 मंथ की जो है इसमें नज़रबंदी होती थी। अगला कानून है मीसा। मीसा का फुल फॉर्म पहले जान लेते हैं। MISA means maintenance of internal security act, यानी कि आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था कानून। इसको शुरू किया गया 1971 में और इसको ख़त्म कर दिया गया 1977 में। इसमें टोटल 21 मंथ की जो है डिटेंशन होता था इसमें। अगला आता है रासुका, जिसको मैंने पढ़ाया है NSA के बारे में, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट। इसको बन, शुरू बनाया गया था 1980 में और अभी तक ये लागू है, वर्तमान तक लागू है। इसीलिए अभी जो है आपने सुना ही होगा कि यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने इसको लागू कर दिया है। तो इसमें नज़रबंदी होती है 12 महीनों की। अगला कानून है टाडा, टाडा एक्ट। इसका फुल फॉर्म सबसे पहले जानेंगे। TADA means terrorist and disruptive activities prevention. Okay, terrorist and disruptive activities prevention. इसको बनाया गया था 1985 में और इसको ख़त्म कर दिया गया 1995 में। इसमें जो है नज़रबंदी कितने महीनों की होती थी? 12 महीनों की। आपने सुना होगा संजय दत्त को, संजय दत्त जो एक्टर हैं उनको सज़ा हुई थी, तो उनको टाडा एक्ट के तहत ही सज़ा हुई थी। अगला आता है पोटा एक्ट। पोटा एक्ट सबसे पहले जानेंगे full form, prevention of terrorism act, आतंकवाद निवारण कानून, ठीक है। इसको शुरू किया गया, इसको बनाया गया एक्चुअली 2002 में और इसको ख़त्म कर दिया गया 2004 में। इसमें छः महीने की नज़रबंदी होती थी। तो ये हो गया हमारा जो है स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार, ये ख़त्म हो गया। मैंने पूरे नाइनटीन टू ट्वेंटी टू जो है आर्टिकल्स आपको डिस्कस कर दिए हैं। अगला आता है हमारा शोषण के विरुद्ध संरक्षण। तो इसमें Article कहाँ तक है? Article twenty three to twenty four, यानी कि दो Article हैं जो कि हमें बताते हैं शोषण के विरुद्ध संरक्षण। अब जानते हैं Article 23 में क्या है। Article 23 कहता है कि जो बाल श्रम है, जो छोटे बच्चों से काम कराते हैं, और मानव दुर्व्यवहार यानी कि ह्यूमन बिहेवियर जो है, गलत बिहेवियर, उसको ख़त्म करना है। यानी कि बाल श्रम नहीं कराना है, बिना वेतन दिए, बिना सैलरी के या फोर्सफुली कार्य कराना बच्चों से, छोटे बच्चों से, जिसको हम कहते हैं बंधुआ मजदूरी या बेगार, इस तरह के नाम कहते हैं। तो ये सब के लिए कानून बनाए गए हैं Article 23 के तहत। Article 24 की बात करते हैं।
इसमें क्या बताया गया कि बाल श्रम का निषेध, बाल श्रम को रोकना, यानी कि चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे जो हैं उनसे कोई भी कार्य नहीं कराया जा सकता, यहाँ की कोई घरू घरेलू कार्य भी नहीं कराया जा सकता, ठीक है। अब आते हैं अगला क्या है, अगला आ जाता है हमारा धार्मिक स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार। तो इसमें क्या क्या है, इसमें Article 25 टू 28 दिए हुए हैं। Article 25 टू 28 इसको डिस्कस किया गया है। मैं आपको ये कभी पूछा नहीं गया है, कभी भी किसी एग्ज़ाम में नहीं आया है, तो मैं ओरली आपको बता देती हूँ कि जो है ये जो हमारा मौलिक अधिकार है, धार्मिक स्वतंत्र धार्मिक स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार, इसमें क्या एक्चुअली बताया किया गया है। तो जैसा कि इसमें उसके नाम से ही जो है क्लियर है कि धार्मिक स्वतंत्रता, यानी कि हम अपने धर्म को जो है धर्म का पालन करने के लिए हम पूरी तरह से स्वतंत्र हैं। हम किसी भी धर्म को मान सकते हैं, चाहे कोई भी धर्म हो, हम उसकी उस धर्म के अकॉर्डिंग हम उसकी वेशभूषा पहन सकते हैं, किसी भी भगवान को मान सकते हैं, उनकी पूजा कर सकते हैं। ये सारी चीज़ों को करने के लिए हम स्वतंत्र हैं, यानी कि हमारे ऊपर कोई जो है कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती, वो चाहे कोई भी धर्म हो, सारे धर्मों के ऊपर ये चीज़ें लागू होती हैं। ओके, आगे आ जाता है हमारा अगला मौलिक अधिकार, शिक्षा एवं संस्कृति। इसको डिस्कस किया गया है Article 29 एंड Article 30। इसमें जो Article 29 है उसमें अल्पसंख्यक वर्ग जो है उसके उनके हितों के बारे में बात की गई है, उनके संरक्षण के बारे में बात की गई है, बेसिकली उनकी शिक्षा और उनकी संस्कृति को बढ़ावा मिले इसके लिए उन, उनकी बात की गई है। Article 30 जो है उसमें उनके शिक्षण संस्थाओं के बारे में कि उनको भी जो है पढ़ने का मौका मिले और वो आगे बढ़ें, इस बारे में बात की गई है। अब जैसे कि आप जानते हैं Article इसके बाद 30 के बाद आएगा Article 31। तो Article 31 में दिया गया था संपत्ति का अधिकार, जो कि मैंने आपको बताया है कि हटा दिया गया है चवालीसवें संविधान संशोधन के तहत 1978 में। इसलिए अब आगे आते हैं संवैधानिक उपचारों का मौलिक अधिकार। ओके, तो इसको बताया गया है Article 32 में। Article 32 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, बहुत ज़्यादा चीज़ें पूछी जाती हैं इससे, कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमारे जो बी आर अंबेडकर जी हैं उनके अनुसार संविधान की आत्मा कहा गया है Article 32 को। कंफ्यूज मत होइएगा, संविधान की आत्मा, कुंजी और आभूषण प्रस्तावना को भी कहा जाता है, लेकिन बी आर अंबेडकर ने जो है संविधान की आत्मा किसको कहा है अगर ऐसा पूछा जाए तो आप हमेशा Article 32 लगाएंगे। ओके, तो बात करते हैं Article 32 कहता क्या है, क्या क्या चीज़ें दी हुई हैं। Article 32 संवैधानिक उपचारों का मौलिक अधिकार, यानी कि राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़। यहाँ पे कहने का ये मतलब है कि अगर किसी व्यक्ति की जो व्यक्ति के मूल अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो वो उसके लिए उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट, सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट किस तरीके से इसका मूल अधिकारों पर काम करता है, मूल अधिकार को उपचार करता है, तो इसके लिए रिट्स बनाए गए हैं। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट को रिट्स जारी करने का अधिकार है, उसको शक्ति प्राप्त है इस चीज़ की। तो टोटल पांच प्रकार के रेट्स जारी कर सकती है, जारी कर, सॉरी, जारी कर सकता है सुप्रीम कोर्ट। हिंदी में नाम बहुत टफ है, समझना भी बहुत टफ है, थोड़ा कंफ्यूजिंग भी है।
लेकिन पहले हिंदी में जानेंगे। तो पहला है बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा आ जाता है अधिकार प्रक्षा, तीसरा आ जाता है परमादेश, चौथा चौथा आ जाता है प्रतिषेध, फिर पांचवा आ जाता है उत्प्रेषण। तो ये पांच प्रकार के रिट्स हैं जो जिसके तहत जो है सुप्रीम कोर्ट आपके मूल अधिकारियों की रक्षा करता है। मैंने आपको पूरे Article डिस्कस कर दिए हैं Article 32 तक, यानी कि मैंने पूरा Fundamental Rights आपको पढ़ा दिए हैं। सो, यहाँ से Fundamental Rights का चैप्टर क्लोज होता है। आगे हम मिलेंगे अगले वीडियो में, भाग चार पे बात करेंगे। भाग चार में क्या दिया हुआ है और कहाँ तक उसके आर्टिकल्स दिए हुए हैं, ये सारे सारी बातों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सो दिस इज़ इट. देखते रहिए पॉलिटी और पढ़ते रहिए। So thank you so much for watching.